Hello everyone, welcome to AWA family. देखो Definite Integration का नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें लिखा है integration 0 to 3 x square in bracket 3 minus x raise to power five by two. अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा ना बेटा, तो आपको Definite Integration का एक प्रॉपर्टी यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि वैसे ये सॉल्व करना डिफिकल्ट है। क्यों? क्योंकि 3 माइनस एक्स इस ब्रैकेट के ऊपर फाइव बाई टू है और उस ब्रैकेट का एक्सपेंशन नहीं हो सकता है, और जब तक इस ब्रैकेट का एक्सपेंशन नहीं होगा तब तक ये एक्स स्क्वायर अंदर मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हो। वैसे तो कुछ पापी हैं जो डायरेक्ट एक्स स्क्वायर को अंदर लेकर जाने का सोच रहे होंगे, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है बेटा। So integration 0 to a f of x d x, integration 0 to a f of x के जगह आएगा ए माइनस एक्स। ये प्रॉपर्टी वेल नोन है आपके लिए। तो जब बेटा 0 टू ए के लिए अगर x के जगह a minus x आ सकता है, तो 0 टू 3 के लिए x के जगह 3 माइनस एक्स आ जाएगा। तो ये जो इंटीग्रेशन है देखो कैसे आ जाएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर था ना, तो x के जगह 3 माइनस एक्स आ जाएगा और उसके ऊपर स्क्वायर आ जाएगा। कम ऑन, देख लो ओरिजिनल प्रॉब्लम। और यहाँ पे ये 3 as it is minus as it is, और जो x है, x के सामने माइनस था इसलिए यहाँ पे ब्रैकेट देना ज़रूरी है। Point to be noted, take your time. जो x था बेटा उसके जगह 3 माइनस एक्स लिखा हुआ है, हैव अ लुक। अब बोलो इंटीग्रेशन 0 टू 3, ये 3 माइनस एक्स का होल स्क्वायर करो, क्या आएगा बेटा, a minus B का होल स्क्वायर, तो a square minus twice a b plus b square. I repeat, a square minus twice a b plus b square. और यहाँ पे प्लस थ्री और माइनस थ्री कैंसल, ये माइनस और ये माइनस प्लस, तो यहाँ पे x raise to power five by two आ जाएगा। Take your time. पहले ये इंटीग्रेशन कैसे था और आफ्टर दिस प्रॉपर्टी कैसे हो गया आप आराम से देख सकते हो। अब बेटा ये जो x raise to power five by two है ये आराम से अब अंदर हर टर्म के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो देखो क्या आएगा, इंटीग्रेशन 0 टू 3, बोलो 9 into x raise to power five by two minus six.
x into x raise to power five by two plus x square into x raise to power five by two bracket complete d x. Have a look. अब सोचो बेटा इसके इंटीग्रेशन का, तो इंटीग्रेशन ज़ीरो टू थ्री यहाँ पे आएगा nine x raise to power five by two minus six, यहाँ एक्स के ऊपर वन है और यहाँ एक्स के ऊपर फाइव बाई टू है, so one plus five by two, so it will be x raise to power seven by two. दोनों पावर का हो जाएगा एडिशन, लॉज ऑफ इंडाइसेस, इधर एक्स के ऊपर वन है, इधर एक्स के ऊपर फाइव बाई टू है, one plus five by two it become seven by two plus two plus five by two it will be nine by two. Have a look, और यहाँ आ जाएगा d x. Take your time. अब बेटा ये जो इंटीग्रेशन के अंदर तीनों टर्म है इसका अब आप आराम से इंटीग्रेशन कर सकते हो। तो देखो क्या हो जाएगा, nine as it is, x raise to power five by two का इंटीग्रेशन करोगे तो एक्स से बढ़ाना पड़ेगा, तो एक्स के ऊपर सेवन बाई टू आ जाएगा, नीचे भी सेवन बाई टू आ जाएगा। सेवन बाई टू को एक्स से बढ़ाओगे तो यहाँ नाइन बाई टू आ जाएगा, तो यहाँ पे भी नाइन बाई टू आ जाएगा। एक्स के ऊपर नाइन बाई टू है उसको एक्स से बढ़ाओगे तो एलेवन बाई टू आ जाएगा और यहाँ पे भी एलेवन बाई टू आ जाएगा। Take your time. आप देख सकते हो हमने बेटा x के पावर को x से बढ़ा दिया है, चेक करो हर टर्म को। तो ये इस प्रकार से हमने इसका इंटीग्रेशन किया। अब आपका काम है कि इसको आप लिमिट अप्लाई करोगे, अपर लिमिट और लोअर लिमिट। तो बोलो क्या होगा, I इक्वल टू ये जो नीचे सेवन बाई टू है उसको उल्टा करके nine into two by seven, तो it will be eighteen by seven, eighteen by seven, और x के जगह आएगा थ्री, तो थ्री रेस टू पावर आएगा seven by two. Lower limit zero है, यहाँ पे सिक्स टू चा हो जाएगा बेटा, कमॉन, सिक्स टू चा ट्वेल्व हो जाएगा, तो यहाँ आएगा बेटा twelve by nine, twelve by nine. Take your time, six two चा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व बाय नाइन, और यहाँ आएगा एक्स के जगह थ्री, तो यहाँ आएगा three raise to power nine by two, three raise to power nine by two. उसके बाद ये जो two by eleven by two है तो एलेवन बाई टू का टू बाई एलेवन हो जाएगा।
एलेवन बाई टू का टू बाई एलेवन हो जाएगा और एक्स के जगह थ्री आ जाएगा, तो three raise to power eleven by two, इस प्रकार से। और मैंने लोअर लिमिट इसलिए नहीं लिया बेटा क्योंकि हर एक्स के जगह ज़ीरो रखोगे फिर लोअर लिमिट के लिए तो पूरे के पूरे टर्म ज़ीरो हो जाएंगे। वैसे यहाँ पे भी इस प्रॉब्लम को छोड़ सकते हो, लेकिन कुछ स्टूडेंट है जो इसके अंदर कॉमन निकालने का सोच रहे हैं। और बेटा हर टर्म के अंदर three raise to power seven by two common है। अगर three raise to power seven by two को आप कॉमन निकाल लेते हो तो क्या बचेगा सोचेंगे। ये एटीन बाई सेवन है, कम ऑन। अब यहाँ से three raise to power seven by two चला गया तो सिर्फ एटीन बाई सेवन बचेगा। ट्वेल्व बाई नाइन को मैं फोर बाई थ्री लिख सकता हूँ, और three raise to power nine by two से अगर सेवन बाई टू चला गया तो नाइन बाई टू में से माइनस करो सेवन बाई टू को, सो इट विल बी थ्री का स्क्वायर, और थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन। आई रिपीट, बराबर सोचो नहीं, सेवन बाई टू को माइनस करोगे यहाँ से नाइन बाई टू से सेवन बाई टू बाहर निकाला है तो नाइन बाई टू से सेवन बाई टू को सब्ट्रैक्ट करोगे तो nine by two minus seven by two it will be two by two, और टू बाई टू का मीनिंग है वन, तो थ्री के ऊपर वन बचेगा। सिमिलरली इधर देखो ये टू बाई एलेवन है, इस three raise to power eleven by two से अगर three raise to power seven by two common आ जाएगा तो eleven by two minus seven by two it will be four by two, और फोर बाई टू का मीनिंग टू, तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन। हैव अ लुक। अब बोलो बेटा आगे, तो ये three raise to power seven by two और यहाँ पे जो भी टर्म है उसका बेटा आप बरोबर सोचिए कि क्या होगा। तो नो डाउट यहाँ पे ये थ्री और ये थ्री तो सीधा ही कैंसिल हो रहा है, तो ये जो बचे हुए टर्म है एक के नीचे सेवन है और एक के नीचे एलेवन है, तो बेटा उसका जो एलसीएम है ना वो सेवेंटी सेवन है। एलसीएम जो है वो सेवेंटी सेवन है, कम ऑन, क्योंकि एटीन के नीचे सेवन है, फोर के नीचे कुछ नहीं बचा, लेकिन टू के नीचे एलेवन है, तो सेवन और एलेवन का एलसीएम सेवेंटी सेवन है, इसलिए नीचे अगर सेवेंटी सेवन लेते हो तो हर एक को सेवेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो करो बेटा एटीन को एटीन बाई सेवन को सेवेंटी सेवन से मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे सेवेंटी सेवन अपॉन सेवन जो रहेगा उसका आएगा एलेवन, तो यहाँ पे आएगा eighteen into eleven, eighteen into eleven minus four into seventy seven और प्लस टू इंटू नाइन, तो ये एट तो हो रहा है, सॉरी।
टू इंटू नाइन ये एटीन तो हो रहा है, लेकिन उस वहाँ पे सेवन आ जाएगा, क्योंकि सेवेंटी सेवन से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो सेवेंटी सेवन बाई एलेवन इसका मीनिंग है seven. So have a look, take your time, अच्छे से बोलो बेटा आगे क्या होगा। तो यहाँ पे three raise to power seven by two करो अब इसका मल्टीप्लिकेशन, एटीन इंटू एलेवन तो ये आएगा वन नाइन्टी एट। क्या आएगा one ninety eight. Seventy seven into four करो तो ये आएगा three sixty six, sorry three fifty eight. Take your time, ऐसे हो जाएगा। So three zero eight actually, be specific करो ना। सेवेंटी सेवन इंटू फोर करोगे तो थ्री जीरो एट और एटीन इंटू सेवन करोगे so it will be one twenty six. और डू नॉट फॉरगेट अपॉन में क्या है, सेवेंटी सेवन है। अब बेटा इसका आप एडिशन सब्ट्रैक्शन अच्छे से करो, so answer will be sixteen by seventy seven, sixteen by seventy seven और here three raise to power seven by two. अब मैंने आपको ये दोनों आंसर इसलिए निकाल के दिए, हो सकता बेटा यहाँ तक के भी लिखा तो चल जाएगा, लेकिन कभी अगर आंसर शीट में यहाँ तक के आंसर लिखा है तो आपको ये करते आना चाहिए, या फिर यही क्वेश्चन जब एमसीक्यूज़ में आएगा तो हो सकता है कि ये ऊपर का आंसर में ऑप्शन नहीं हो लेकिन ये लास्ट वाला हो, तो आपको पता होना चाहिए कि इसके कैलकुलेशन होते कैसे हैं। कम ऑन, हाँ सर यहाँ तक के हमको क्लियर है। तो ये था बेटा प्रॉब्लम नंबर फाइव। अब देखेंगे problem number six. Come on, integration minus three से लेकर थ्री, ऊपर एक्स क्यूब है और नीचे नाइन माइनस एक्स स्क्वायर है, ऊपर एक्स क्यूब है और नीचे नाइन माइनस एक्स स्क्वायर है। कम ऑन, अब देखो इस लिमिट को देखकर ही आपको याद आ जाना चाहिए कि बेटा ये प्रॉब्लम आप इवन ऑड फंक्शन के प्रॉपर्टी से कर सकते हो। और ऐसा करने के लिए फिर आप लोगों को यहाँ पे अंदर के टर्म को एफ ऑफ एक्स बोलना है। So f of x is equal to x cube upon nine minus x square, x cube upon nine minus x square. अब बेटा जब भी कोई प्रॉब्लम को इवन ऑड से देखना हो तो आपको यहाँ पे x के जगह माइनस एक्स रखना पड़ता है। जब भी इवन ऑड का प्रॉब्लम हो तब आप x के जगह माइनस एक्स रखोगे, और इवन फंक्शन ऑड फंक्शन का प्रॉब्लम तभी हो सकता है जब लोअर लिमिट जो है वही अपर लिमिट होना चाहिए, बस साइन चेंज हो जाना चाहिए। जैसे minus three to three, minus seven to seven, likewise. अब रख के देखो बेटा, हर x के जगह माइनस एक्स रखो तो यहाँ माइनस एक्स, यहाँ x के जगह माइनस एक्स तो उसका क्यूब अपॉन नाइन माइनस यहाँ x के जगह माइनस एक्स तो उसका स्क्वायर। टेक योर टाइम। मैंने यहाँ पे हर x के जगह माइनस एक्स रखा हुआ है, हर x के जगह माइनस एक्स रखा हुआ है। टेक योर टाइम। तो माइनस एक्स का cube minus x cube, minus x का क्यूब माइनस एक्स क्यूब। अब देखो कुछ हल्के स्टूडेंट ये डिनोमीटर में माइनस माइनस प्लस करने का सोचेंगे, लेकिन गलत सोच रहे हो। पहले बेटा माइनस एक्स जो ब्रैकेट में उसका स्क्वायर होगा, बाद में बीच में का माइनस एक्शन में आएगा। सो नाइन माइनस और माइनस एक्स का स्क्वायर सिर्फ एक्स स्क्वायर होता है। सो ओवरऑल देखा जाए तो एफ ऑफ एक्स को ऑब्जर्व करो और एफ ऑफ माइनस एक्स जो मिला है उसको ऑब्जर्व करो तो पता चल रहा होगा इट इज़ ऑलमोस्ट सेम। ये माइनस ऐसा ही छोड़ दो और बचे हुए को आप एफ ऑफ एक्स बोल सकते हो। कम ऑन, देखो ना, माइनस छोड़ के बचा कौन, x cube upon nine minus x square, उसको आप एफ ऑफ एक्स बोल सकते हो। और कभी भी याद रखना f of minus x is equal to minus f of x आता है तो उसको बोला जाता है it is an odd function. अगर माइनस बाहर आ जाता है तो ऑड फंक्शन बोलते हैं, और एज इट इज जैसे के वैसा वापस मिलता है, सिर्फ एफ ऑफ एक्स मिलता था तो उसको इवन फंक्शन बोलते हैं। और अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टी, याद करो कौन सा प्रॉपर्टी है, माइनस ए से लेकर ए तक f of x d x is equal to, इसका आंसर ज़ीरो होता है जब फंक्शन ऑड होता है। लेकिन इवन ऑड फंक्शन का कंसेप्ट तभी आ सकता है जब जो लोअर लिमिट है वही अपर लिमिट है, सिर्फ साइन चेंज है, तो ऐसी कहानी है। So function is odd, so therefore आप यहाँ पे अब हक से लिख सकते हो माइनस थ्री से लेकर three x cube upon nine minus x square d x. इस इंटीग्रेशन को अब सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट यहाँ पे ज़ीरो लिख सकते हो because of property of definite integration. Take your time, अच्छे से समझो तो क्लियर हो ही जाएगा। हैव अ लुक। तो ये बेटा फिफ्थ और सिक्स है।
चलो अब हम सेवन नंबर का देखेंगे। देखो क्या आएगा, let I is equal to integration minus pi by two से लेकर pi by two log of bracket में two plus sine x upon two minus sine x. ये लॉग वाले इस प्रकार के प्रॉब्लम फेमस है, दिखने के लिए बहुत ऑड और डिफ़िकल्ट लगते हैं, बट बिलीव मी इसको सॉल्व करने का कंसेप्ट वैसे ही है जैसे मैंने अभी आपको बताया था। जैसे बेटा लोअर लिमिट जो है वही अपर लिमिट है, बस साइन चेंज है। तो आपको क्या करना है, इंटीग्रेशन के अंदर जो टर्म आपको दिखाई दे रहा है <clears throat> उसको एफ ऑफ एक्स बोलना है। तो यहाँ पे टू प्लस साइन एक्स आएगा और डिनोमीटर में टू माइनस साइन एक्स आ जाएगा। कम ऑन, अंदर के टर्म को हम एफ ऑफ एक्स बोल देंगे। इसमें फिर आप लोगों को एक्स के जगह माइनस एक्स रखना पड़ता है। अब आप यहाँ पे जो भी एक्स के टर्म है हर एक्स के जगह माइनस एक्स रखो और सोचो क्या होगा। So log of two plus sine of minus x, two minus sine of minus x. Check कर सकते हो हर एक्स के जगह बेटा मैंने माइनस एक्स रखा हुआ है। और फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, जब भी साइन के साथ माइनस है तो वो माइनस बाहर आ जाता है, इसलिए जो बीच में प्लस दिखाई दे रहा था ना बेटा वो माइनस हो गया, क्योंकि sine of minus theta, sine of minus theta is a minus sine theta, इसलिए डिनोमीटर में भी माइनस बाहर आकर माइनस और, और माइनस मिलाकर प्लस हो जाएगा और यहाँ पे इस प्रकार से मिलेगा। अब इस कहानी में एक ट्विस्ट है। आप देखो ओरिजिनल एफ ऑफ एक्स क्या है और एफ ऑफ माइनस एक्स क्या मिला, ये अगर ऑब्जर्व करोगे तो आपको पता चला होगा कि जो बेटा एफ ऑफ एक्स में डिनोमिनेटर था, डिनोमिनेटर था वो यहाँ पे न्यूमरेटर बना है और जो न्यूमरेटर था वो डिनोमिनेटर बना है। और कभी भी अगर लॉग के प्रॉब्लम में ऐसा होता है, कभी भी अगर बेटा लॉग के प्रॉब्लम में ऐसा होता है तो इसको आप थोड़ा इस प्रकार से लिख सकते हो। कैसे देखना, डिनोमिनेटर को मैं न्यूमरेटर में लिख लेता हूँ और न्यूमरेटर को मैं डिनोमीटर में लिख लेता हूँ, और लॉग के प्रॉब्लम में ऐसा तभी लिख सकते हो जब इसका इन्वर्स करोगे। देखो मैंने यहाँ के टर्म का इन्वर्स कर दिया तो न्यूमरेटर डिनोमीटर बन गया और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन गया। और आप जानते हो कि लॉग के साथ जो टर्म है उसके ऊपर अगर कोई पावर है तो वो पावर आगे आएगा। वो पावर को आगे लेते हो तो minus log of two plus sine x upon two minus sine x. देख सकते हो जब भी लॉग के साथ जो टर्म है उसके ऊपर अगर कोई पावर है तो वो पावर आगे आ जाता है। ये लॉग का प्रॉपर्टी है। अब देखो बेटा, ओरिजिनल एफ ऑफ एक्स और यहाँ पे एफ ऑफ माइनस एक्स का जो वैल्यू मिला है वो वाला देखोगे तो डेफिनेटली आप बोलोगे कि सर ये माइनस एज इट इज़ और उसके साइड में जो टर्म है वो एफ ऑफ एक्स के साथ मैच हो रहा है। हैव अ लुक। और जब भी बेटा एफ ऑफ माइनस एक्स का value minus of f of x आता है सो उसको बोला जाता है ऑड फंक्शन। क्या बोला वो बोला जाता है? Odd function. So it is an odd function, ठीक है ना। Come on have a look. अब देखो बेटा आगे हम यहाँ पे एक प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। वो कौन सा प्रॉपर्टी आपको पता है, दैट इज़ माइनस ए से लेकर a f of x d x, तो उसका वैल्यू ज़ीरो आ जाता है जब f of x odd function होता है। F of x odd function होता है तब माइनस ए टू ए का इंटीग्रेशन ओवरऑल ज़ीरो आता है। सो देयरफॉर ये जो हमारा ओरिजिनल प्रॉब्लम है जहाँ पे lower limit minus pi by two है और अपर लिमिट पाई बाय टू है, तो log of two plus sine x upon two minus sine x d x, इसका आंसर आएगा ज़ीरो। इसका आंसर ज़ीरो आने के पीछे रीज़न यह है क्योंकि ये प्रॉब्लम इवन ऑड फंक्शन के प्रॉपर्टी से सॉल्व हुआ और जब अंदर का फंक्शन ऑड हो तब डायरेक्ट उसका इंटीग्रेशन आप ज़ीरो लिख सकते हो। So this was short sweet and simple problem for you. Come on have a look. हाँ सर, हमको यहाँ तक के पूरा क्लियर है। अब देखो बेटा प्रॉब्लम नंबर एट, कम ऑन।
Let I is equal to integration minus pi by four से लेकर प्लस पाई बाय फोर, यहाँ पे आएगा x plus pi by four, क्या आएगा x plus pi by four, ये न्यूमरेटर में आएगा। और डिनोमिनेटर में क्या गिवन है देखो, डिनोमिनेटर में बेटा two minus cos two x, take your time. अब देखो कुछ स्टूडेंट हर बार जैसे ही limit minus a to a दिखा कि डायरेक्ट शुरू हो जाती कि इवन ऑड फंक्शन से करेंगे। नो डाउट ये भी प्रॉब्लम इवन ऑड फंक्शन से होगा, लेकिन बेटा ये डायरेक्ट नहीं होगा, क्योंकि न्यूमरेटर में देखो एक टर्म जैसे x है उसके साथ प्लस पाई बाय फोर है, सिर्फ x होता तो बात अलग है। तो यहाँ पे आप अगर आप अंदर के फंक्शन को एफ ऑफ एक्स बोलते भी हो और वहाँ इवन ऑड चेक करते भी हो तो ना ही ये इवन फंक्शन होगा ना ही ये ऑड फंक्शन होगा, क्योंकि बेटा इवन फंक्शन होने के लिए एज इट इज़ फंक्शन वापस मिलना चाहिए और ऑड फंक्शन के लिए सिर्फ एक टर्म को माइनस नहीं पूरे टर्म में से फिर माइनस कॉमन आ जाना चाहिए। नहीं तो कुछ लोग इसको ऑड फंक्शन के लिए जैसे रखेंगे तो न्यूमरेटर में माइनस एक्स आ जाएगा, डिनोमिनेटर में पता है कॉस ऑफ माइनस थीटा सिर्फ कॉस थीटा होता है, <clears throat> और जो न्यूमरेटर माइनस एक्स आएगा उसको एक कॉमन निकाल कर ऐसा बोल देंगे कि ऑड फंक्शन है। गलत सोच रहे हो, पॉइंट टू बी नोटेड, समझने की कोशिश करो, क्योंकि सिर्फ एक्स को माइनस एक्स लगाने से नहीं होगा, फिर प्लस पाई बाय फोर का भी तो सोचना पड़ेगा, और वो ज़बरदस्ती से माइनस कॉमन नहीं निकलेगा वहाँ से। तो लेट मी क्लियर यू, <clears throat> इस प्रॉब्लम का सबसे इम्पोर्टेंट टेक्निक ये है कि आप इस प्रॉब्लम को दो अलग-अलग इंटीग्रेशन में ब्रेक करो तो बात बनेगी। So minus pi by four to pi by four x upon two minus cos two x, two minus cos two x d x plus minus pi by four से लेकर पाई बाय फोर, न्यूमरेटर में आएगा pi by four upon two minus cos two x. तो हमने उसी इंटीग्रेशन को ब्रेक करके लिखा हुआ है, चेक करो। उसमें पहले इंटीग्रेशन को हम आई वन बोलेंगे और दूसरे इंटीग्रेशन को हम आई टू बोलेंगे। अब बेटा इस टोटल प्रॉब्लम को हम दो अलग-अलग पार्ट में सॉल्व करेंगे। चलो पहले देखेंगे आई वन की कहानी। So let I one is equal to integration minus pi by four से लेकर pi by four x upon two minus cos two x d x. Have a look. अब देखो हम पहले पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं, उसको आई वन मैंने यहाँ लिख लिया। अब अगर अंदर के फंक्शन को आप एफ ऑफ एक्स बोलते हो और इवन ऑड फंक्शन से इस प्रॉब्लम को सोचते हो तो वो बहुत अच्छी बात है। इसलिए यहाँ पे f of x is equal to x upon two minus cos two x आ जाएगा। F of x is equal to अंदर के टर्म को हम लिख लेंगे और इवन ऑड के प्रॉब्लम में हम x के जगह माइनस एक्स रखते हैं। तो बेटा आप इस प्रॉब्लम में हर x के जगह माइनस एक्स रखो तो न्यूमरेटर में माइनस एक्स आ जाएगा। टू कॉस टू एक्स है तो टू एज इट इज़, तो x के जगह माइनस एक्स आ जाएगा। टेक योर टाइम। हमने देखो हर x के जगह यहाँ पे माइनस एक्स रखा हुआ है। For your kind information, numerator में तो minus x as it is रहेगा, लेकिन आपको कॉस का प्रॉपर्टी पता है कि कॉस के साथ अगर अंदर निगेटिव भी है ना बेटा तो भी वो बाहर नहीं आता है, उसको आप पॉजिटिव करके ही लिखते हो। तो यहाँ पे फिर ये कॉस ऑफ सिर्फ टू एक्स ही बचेगा, ये माइनस बीच में का ओरिजिनल वाला है, और जो कॉस टू इंटू ब्रैकेट में माइनस एक्स था उसका सिर्फ एक्स ही रहेगा। So have a look, it will be like this, ये ऐसा बना है। तो आप बेटा इसको आराम से अब minus of f of x बोल सकते हो। क्यों बोल सकते हो? क्योंकि आप देखो एफ ऑफ एक्स के साथ कंपेयर करके ये पूरा टर्म एज इट इज़ है और बराबर डिनोमिनेटर एज इट इज़ है, न्यूमरेटर में सिर्फ एक्स है और उसके सामने माइनस है, इसका मतलब इस टोटल टर्म के सामने माइनस है और उसको फिर आप minus of f of x बोल सकते हो। इसका मतलब ये फंक्शन कौन सा हुआ, ये फंक्शन ऑड हो गया। तो आप यहाँ लिखोगे therefore it is an odd function, it is an odd function.
और अगर ये ऑड फंक्शन है तो फिर आपको बेटा ये जो प्रॉपर्टी यहाँ लिखा हुआ है उसको यहाँ पूरा का पूरा लिख लेना पड़ेगा। That is minus a to a integration minus a to a f of x d x is equal to zero whenever function is odd. So therefore ये जो I one है जहाँ पे integration minus pi by four से लेकर पाई बाय फोर है और x upon two minus cos two x है डी एक्स, तो उसका आंसर डायरेक्ट आप ज़ीरो लिख सकते हो because it is a odd function. उसके बाद बेटा ये तो सिर्फ I one हो गया, अब आपको आई टू के बारे में सोचना है। Now think about I two, और हमारे पास जो यहाँ पे आई टू अवेलेबल है, कम ऑन, तो देखो क्या करेंगे। I two is equal to ये पाई बाय फोर को बाहर निकाल लेंगे और यहाँ बचेगा माइनस पाई बाय फोर से लेकर पाई बाय फोर। अब न्यूमरेटर में सिर्फ बचेगा वन और डिनोमिनेटर में two minus cos two x. हाँ, डिनोमिनेटर में अगर one minus cos two x होता तो हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री का डायरेक्ट फार्मूला अवेलेबल है, लेकिन बेटा अगर डिनोमिनेटर में two minus cos two x है तो आपको एक टाइप याद आना चाहिए। कौन सा? जब भी कभी अगर डिनोमिनेटर में कॉस टू एक्स का टर्म हो, साइन टू एक्स का टर्म हो या दोनों टर्म हो, तब हम जनरली tan x के जगह टी रखते हैं, tan x के जगह टी पुट करते हैं और यहाँ से x is equal to निकालते हैं tan inverse of t। x is equal to हो जाएगा tan inverse of t, क्योंकि बेटा tan x का डेरिवेटिव प्रॉब्लम में अवेलेबल नहीं है, तो हम यहाँ पे dx is equal to tan inverse t का डेरिवेटिव करेंगे तो one upon one plus t square आ जाएगा और यहाँ dt आ जाएगा। तो अपने को ये dx का रिप्लेसमेंट मिल गया। फिर आपको याद आता होगा cos 2x और sin 2x का भी रिप्लेसमेंट आपको पता था, that is one minus t square upon one plus t square, ये cos 2x का रिप्लेसमेंट है। यही cos 2x के जगह अगर sin 2x होता तो two t upon one plus t square आता है। अब आप ही बताओ, अगर पूरा प्रॉब्लम t में जा रहा है और लिमिट अगर आपके पास x के अवेलेबल हो तो डेफिनेटली फिर आप उस प्रॉब्लम का कन्वर्शन यानी लिमिट का भी कन्वर्शन t के लिए सॉल्व करोगे तो बोलो फिर, अगर बेटा यहाँ पे x के जगह माइनस पाई बाय फोर रखते हो तो tan of minus pi by four आएगा, तो t का वैल्यू माइनस वन आ जाएगा, सोचिए। और जब आप x के जगह पॉजिटिव पाई बाय फोर रखोगे तो t is equal to tan pi by four आएगा और tan pi by four का वैल्यू वन आएगा। यानी ओवरऑल ये जो आई टू है उसका ये तो पाई बाय फोर बाहर है, लेकिन फिर आफ्टर सॉल्विंग यहाँ माइनस वन से लेकर वन आएगा, न्यूमरेटर में dx है तो dx का क्या आ रहा है अपना, कमन, dx के जगह हमारा आ रहा है dt upon one plus t square, ये तो dx का रिप्लेसमेंट है हमारे पास, और डिनोमिनेटर में two minus cos two x है, come on, two minus cos two x है, देख लो बेटा। तो यहाँ लिखेंगे two minus cos two x के जगह one minus t square upon one plus t square. और हो सकता है आप में से कुछ लोग यहाँ पे ही वन प्लस टी स्क्वायर को कैंसिल करने का सोच रहे हैं, लेकिन गलत सोच रहे हो, यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाना चाहिए। सो बोलो क्या आएगा, I two is equal to यहाँ का पाई बाय फोर, अब बेटा लोअर लिमिट सॉरी डिनोमीटर और न्यूमरेटर के नीचे जो टर्म है वो कैंसिल तो होगा, लेकिन तब होगा जब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे। तो टू इंटू वन टू आ जाएगा, two into t square two t square आ जाएगा, माइनस वन और प्लस टी स्क्वायर आ जाएगा। टेक योर टाइम, और यहाँ आएगा डी टी। क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद डिनोमीटर के नीचे वाला और न्यूमरेटर के नीचे वाला टर्म हो जाएगा कैंसिल, तो ये ऐसे मिलेगा। अब आप ही बताओ यहाँ बचा क्या है। So it quite simple, two t square plus t square it will be three t square, और टू माइनस वन वन, और यहाँ आ जाएगा डी टी। अब आप बोलो आगे I two is equal to क्या मिलेगा। तो बेटा यहाँ से जो डिनोमिनेटर में टी स्क्वायर के साथ थ्री है वो कॉमन निकलेगा, इसलिए यहाँ पे पाई बाय ट्वेल्व आ जाएगा। क्या आ जाएगा? Pi by twelve, four into three, और यहाँ बचेगा माइनस वन से लेकर one, one upon T square plus one by three आएगा, फिर यहाँ पे वन बाई थ्री, और यहाँ जो वन बाई थ्री आएगा उसको आप वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर लिख सकते हो। यहाँ जो वन बाई थ्री आएगा उसको आप वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर लिखते हो। और आप ही बताओ, जब अगर इंटीग्रेशन के अंदर one upon x square plus a square हो तो उसका इंटीग्रेशन वन अपॉन ए होता है। तो ये हुआ one upon a, one upon a tan inverse of x by a, tan inverse of x by a, तो टी के अपॉन में वन बाई रूट थ्री आएगा और लिमिट माइनस वन से लेकर वन आ जाएगा। टेक योर टाइम। अब बोलो बेटा क्या होगा I two is equal to, तो ये रूट थ्री को ऊपर लिख लेता हूँ, तो यहाँ आएगा root three pi upon twelve, root three pi upon twelve. और यहाँ जब अपर लिमिट लोअर लिमिट लगाओगे तो एक बार टी के जगह वन आएगा, तो overall tan inverse of root three आएगा, tan inverse of root three आएगा। और tan inverse of root, क्योंकि वन बाई रूट थ्री जो नीचे है वो ऊपर जाके रूट थ्री टी हो रहा है, root three t upon one बोले तो root three, root three t होगा, टी के जगह वन तो tan inverse of root three, तो tan inverse of root three होता है पाई बाई थ्री, और लोअर लिमिट का माइनस और इस ये टेन माइनस वन है तो उसका माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे पाई बाई थ्री आ जाएगा। तो आप ही बताओ root three pi by twelve, so नीचे जो ट्वेल्व है उसमें थ्री इंटू फोर है, थ्री इंटू फोर है, नीचे जो ट्वेल्व है वहाँ पे थ्री इंटू फोर है। या फिर यहाँ बराबर सोचो, यह आएगा रूट थ्री बाय ट्वेल्व, यहाँ पे pi, pi by three plus pi by three it will be two pi by three, pi by three plus pi by three it will be two pi by three. अब आप बताओ ऊपर रूट थ्री है नीचे थ्री है, तो एक रूट थ्री एक रूट थ्री कैंसिल, फिर भी एक डिनोमीटर में रूट थ्री बचेगा, टू के साथ ट्वेल्व कैंसिल, फिर भी नीचे सिक्स बचेगा, तो ओवरऑल यहाँ पे बचेगा pi square upon six root three, pi square upon six root three. ये बेटा आई टू का वैल्यू है, ये बेटा आई टू का वैल्यू है। So therefore I is equal to क्या होगा, I one plus I two था, तो आई वन का वैल्यू ज़ीरो था, कम ऑन, आई वन का वैल्यू ज़ीरो था और आई टू का वैल्यू आया है pi square upon six root three. So finally I का भी आंसर आएगा pi square upon six root three, that's it. So ये बेटा एकदम जानदार क्वेश्चन है, आंसर याद रखना pi square upon six root three. Take your time, आप एक एक स्टेप सोचो, अच्छे से सॉल्व करो और इसी प्रॉब्लम को दो चार बार लिख कर देखो, कुछ भी हो आंसर यही आएगा। So this is all about today.